दर्दनाक है इसके लिए जितने भी बातें कहीं जाएं हमें दुख है हमारी पार्टी को दुख है और जिनके परिवार के सरदस्यों की जान गई है मैं उनके प्रतिवी और उनको इस दुख के सैने की सक्थी मिले जो हाथसा हुआ है पूरी सरकार की लापरवाई है पर्शासन की लापरवाई है और ऐसा नहीं है कि उत्तरपरेस की सरकार और पर्शासन के लोग न जानते हों ये बातें कि जब कभी भी इस तरह के कारकम होते हैं बड़ी संख्या में लोग आकर के शामिल होते हैं जो जानकारी सरकार के पास थी उसके बाव्यूद भी सरकार को जो इंतजाम करना चीए था वो इंतजाम नहीं किया है इस लापरभाई की वज़े से जो जाने गई है उसकी जमेदार सरकार है बहुत से लोगों की जान बच सकती थी ना समय पर गाड़ियों का इंतजाम करा पाए एंबूलेंस का इंतजाम करा पाए और कोई अगर हस्पताल पहुँच भी गया इलाज के लिए गया भी है तो उसको भी वो परियापत इलाज नहीं मिल पाया जो इलाज मिलना चेह था ना ऑक्सिजन मिली ना धबाई मिली ना इंबूलेंस मिली और ना कोई इंतजाम किया इसके जमेदार अगर कोई है तो भाज़ुती है जनता पार्टी की सरकार जमेदार है जो बड़े-बड़े दावे करती हैं दुनिया में विश्गुरू बनगए हैं दुनिया में हम पांचriage भी अर्थ-ववस्था बनगए हैं हम तीसरी अर्थ-वश्था बनने जा रहे हैं अर्थव्वर्ष्थ्वा का मैंने ये है कि आप कोई भी एमर्जेंसी में लोगों का इलाज नहीं करा पाओगे किसी तरह की एमर्जेंसी आ जाये तो उसमें आप लोगों की कोई सुभ apart पाओगे आप अस्पताल में ले जाएंगे तो खाली अस्पताल होंगी ना दवाई होगी ना इन्जाम होगा और ना अक्षिजन होगा तो यह कैसी अर्थ प्रफस्था है जो आप कहां पहुचाना चाहते हो यह सब इनकी बातें जूटी हैं जिमिदार अगर कोई है तो उत् के अंदर दुख था सरकार के अंदर दुख था तो परियाप्त इंतजाम करने चीए थे परसासन के और परियाप्त इंतजाम करना चीए था हस्पतालों में दवाई में आज सरकार के पास क्या है अगर कोई अचानक हो जाए कोई घटना हो जाए तो सरकार के पास क्या इस तरह की घटनाय दुबारा ना हो उसके लिए परसासन को और सरकार को जिम्मिदारी से काम करना पड़ेगा और इस तरह के बड़े आयोजन में कोई ने कोई एसोपी बना करके रखनी चाहिए देखें बीजेपी कितना घड़िया काम कर सकती है बीजेपी किसी भी नीचाई तक जा सकती है बीजेपी का अगर आप जैसे आप पतकार साती हैं अगर आप उनके मन की बात ना करो मनमर्जी की बात ना करो तो सबसे पहला काम होगा आपको नौकरी से निकालना और दूसरा का होगा उस चैनल का बजट कम करना यह कोई नई बाते हैं क्या जब बीचे भी यह जो काम करती है आप इतने जागरुग लोगो पालेमेंट दो दो पालेमेंट बिल्डिंग के बीश में खड़े हो तब भी आप नहीं जागरे हो था इसलिए मैंने कहा था कि मंत्री मंडल बदल अब मीडिया मंडल नहीं बदल पाए तो क्या या खड़े हम लोग जो कवरेट आप की कवरे जा रही है उन्हीं यही लोगो देखकर के सरकार को सोचना चाहिए कि सरकार ने क्या किया है किया यही राता विष्गृू बनने का है क्या यही रास्ता पांच मी अर्थव्थथदा का है और यही रास्ता है किया 30 positivity बन जाओगी दुप कि अरे दुनिया की अर्थवस्ता नहीं बनना बनो ना बनो ऑक्सिजन तो देदो दवाई तो देदो एमर्जेंसी में किसी की मदद तो कर दो एक्षेन यह चाहते हैं मैंने सुनानी आपने मैंने का कि अगर इस तरह के आयोजन हैं तो सरकार और परसासन को एक पूरा इंतादां देखना चीए पूरी जानकारी हासिल करने चीए तनी बड़ी फौज है यह बात यह बात परसार संसं को एक हम अधनी चाल आ रहे थे तो अपनी फोर्स क्योंण उन्हों नहीं खुआ थी उनको जानकारी चामद को की आपके आयोजन की वज़े से इतने बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं इनके इंद्जाम के लिए हम क्या खरें प्रशासिन को त्यारी करनी पड़ दी इसलिए अपनी जिम्मेदारी किसी और के सरपर नमढ़ें सरकार की जिम्मेदारी थी सरकार की वज़े से आकसिजन नहीं मिली है, सरकार की वज़े से अमबुलेंस नहीं आई और सरकार की वज़े से जिन शवओं को जिस तरीके से लिए ले जाये घ couples की पूरी सरकार की बैब करेंगा FAR मैं कहता हूँ बाबह कीरफटारी करा है बताओ तुम दो बाबह नहीं हुआ